आप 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 कि अब आप कि अब आप हेलो स्टुडेंट मैं हूं आदिल कॉंसेट क्लासेश जैपूर से और स्टुडेंट आज मैं जानता हूं बहुत खोश है क्योंकि स्टुडेंट आपको जानना बहुत ज़रूरी कि उन्होंने कौन-कौन से पार्ट ऐसे हैं जो डिलीट किये हैं ठीक है तो यहां मैं आपको बता रहा हूं डिलीटेट पोश्चन ऑफ मैट्स क्लास टैंथ के फिर मैं बताऊंगा साइंस का एसस्ट इंग्लेश क्लास 12 का भी से डिलीट कर दिये आपके बोर्ड एक्जाम के लिए ठीक है तो रिवाइस कलेंडर अपन यहां पर देख रहें एक बार क्या है क्या है यहां पर देखते हैं उससे पहले मैं आपको बता दूं कि अपनी एक अंडॉइड एप है अब अवेलिबल है उसके उपर प्ले स्टो आपको पूरा यूट्यूब का चैनल अपना यहां पर लिंक मिलेगा ठीक है कोई प्रोड्रिक्ट आपको हमारा पसंद आ रहा है तो यहां से आप पैमेंट्स के द्रूस से हई सकते हैं कि कौन-कौन से आपने दी हैं और आपकी क्या रेंग के वह भी आप इससे पता लगा सकते हैं ठीक है तो आगे हम बढ़ते हैं पहला पहला चैप्टर है हमारा पास रियल नंबर तो रियल नंबर में से सीवेसे ने क्या चीज़ डिलीट करिए इस ट्रेंट एक आपके लिया ठीक हैं के लिए तो यह बहुत अच्छा हुआ अपके लिए ठीक है इसमें बहुत mistakes होती थे आपसे तो अगर यह हटा दी गई है तो आपके पास अच्छा मुका है अच्छे नमब लानेगा ओके चैप्टर धर पेर ओफ लिनियर एक्वेशन में cross multiplication method हटा दिया गया है वैसे भी यह board exam में आता नहीं था लेकिन अब तो officially बोल दिया गया है कि cross multiplication method आपको पढ़ना ही नहीं है ठीक है तो कोई दिक्कत नहीं है cross multiplication आप छोड़ देना बिल्कुल मत पढ़ना उसको बाकी पढ़ना इसका ओके chapter number 4 quadratic equation quadratic equation में student topic remove किये गये है वह situation problem based on the equations reducible to quadratic equation यानी quadratic equation में reduce करने वाले जितने भी equations थी सब हटा दी गई है ठीक है बहुत बड़े question होते था यह करीबन तीन number का question आता था वो हटा दिया गया है अब आपको जो है reduce करने के जरूत नहीं quadratic equation में direct आपके पास जो है option होगा quadratic equation को solve कोएने का उके उसके बाद एक question चप्टर जो है फाइफ चप्टर फाइफ है आर्थमाटिक प्रोग्रेशन प्रोग्रेशन में कौन सा topic remove किया गया अप्लिकेशन इन सॉल्विंग डैली लाइफ प्रॉलम डैली लाइफ प्रॉलम बैस जो कॉश्चन आते थे सम और फैं चैप्टा शिक्स कोडिने जामेट्री में अर्य ओफ ट्रेयंगल पन्दे दिजरूरत नहीं हें चैप्टा颜ॉ मैं ए parliament फंद्रॉलम जे प्रcue similar triangles is equal to the ratio of the square of their corresponding sides वैसे भी exam में आती नहीं थी लेकिन फिर भी आपको अब पंडे का attention नहीं कि इसको पंड़ना है या नहीं पंड़ना है तो इसको पंड़नी की ज़रूरत नहीं है एक तो यह वाली theorem और दूसरी theorem है in a triangle in a triangle if a square on one side is equal to the sum of the square of square on other two sides the angle of opposite of the first side is a right angle यह भी आपको पंड़नी की ज़रूरत नहीं है आपकी बुक में देख लेना कहां पे है यह यह थियोरम उस पर कट लगत देना ठीक है पंड़नी की ज़रूरत नहीं नहीं आने वाली है champion 8 circle circle से कोई भी deletion नहीं क्या circle पूरा chapter पुरा पाढ़ना है व्यसी ही बहुत symbol chapter आपको पाढ़ना हैर कोई ऐसा पार्ट नहीं है जो delete किया गयत ठीक है उसके बार चेप्टर9 production construction में student आपसे बसे जो टॉपिक रमुक गया गया है Wür वह त्रेक्ष Perquè ओफ ट्रेंगल सिमिलर टुए ट्रेंगल यानि आपको एक ट्रेंगल दे दिया जाता था और ठीक उसी तरह आपको कंस्टेक्ट करके सेंप ट्रेंगल बनाना होता था वह अब रिमूव कर दिया गया है ठीक है स्टुएंट ओके चप्टर 10 इंट्रेक्शन ऑफ ट्रिणोमेटरी जो कॉस्टिटा था यह वह खाई आपके उसमें से ठीक है यह वाले जिसमें यह फाला था टीकल्स दीए पूरी उसमें परभी शोड़ी प्रेश्या जासे रिख वह बूब्रीवा है यह वादि पर दिया तो इससे तो फर्ट पढ़नी तो है से फिर दोब फरक्त पढ़ने ठीक है लेकिन आपको trigonometry पूरी पढ़नी पड़ेगी क्यों क्योंकि height of distance में से कोई भी deletion नहीं किया है height of distance वाला जो chapter है उसमें से कोई भी part आपका delete नहीं किया है तो height and distance में वो सारी topics आते हैं जो trigonometry के अंदर है तो आपको पूरी trigonometry पढ़नी पड़ेगी कोई deletion नहीं हुआ है trigonometry के अंदर ठीक है area related to circle में problems on central angle of 120 degree center angle जो बनता था 120 degree वो अब उस पर best question आते था हटा दी गया है वो नहीं आएंगा है ठीक है ओके जिसमें center angle जो बनता था 120 degree वो हटा दिया गया है पार सर्फिस अर्लिया में first term हटा दिया गया है strength first term of korn बहुत ही ज्यादा जो simple था वैसे लेकिन बड़ी आए कॉन first term हटा दिया फ्रेस्टम पढ़नी की जरूरत नहीं है strength ठीक है ओके chapter 14 स्टेटेस टेक्स में से step division method बहुत ही बड़ा method था अच्छा हुआ हटा दिया और फॉर finding the mean ठीक है step division method जो है बहुत बड़ा method है ठीक है इसको इसके अलावा आपके step division जो है finding the mean वह भी हटा दिया गया है ठीक है उसके बादे probability probability में कोई बी डिलेशन नहीं किया है probability में कोई डिलेशन नहीं किया है probability में आपको जो है सारा पढ़ना है वैसे बहुत इजी प्रॉबिलेटी है ठीक है तो यह पूरे chapters थे match के जिसमें topic अटा देगा है topic आप लिख लो वीडियो पॉस्ट करके और बहुत जरूरी है कि आप वही पढ़ो जो आपके आप डाउनलोड कर सकते हों ठीक है concept study point सर्च करो प्ले स्टोर के उपड़ अपना लोगो दिखेगा अपना लोगो यह रहा स्ट्रेंट लोगों के थोड़ा ध्यान रखना ठीक है अपना लोगो यह रहा उस पर क्लिक करके आप उसे जो है इंस्टॉल कर लेजिए ओके स्ट्रेंट ठीक है ओके